इस स्कूल में सुरक्षा के इंतज़ाम थे, लेकिन वो केवल पेरेंट्स के लिए। गेट पे सुरक्षा गार्ड होता था, लेकिन वो सिर्फ पेरेंट्स को अंदर नहीं जाने देता था। जो ड्राइवर थे, जो कंडक्टर थे, वो इस कैंपस में आसानी से दाखिल हो सकते थे अपनी बसों के द्वारा और वो कैंपस के अंदर ही रहते थे। उनकी सुरक्षा जांच नहीं कराई जाती थी, कोई आई कार्ड नहीं होता था उनके पास। लेकिन अगर कोई पेरेंट अपने बच्चे से मिलना जाना चाहता हो या फिर कोई अंदर घुसना चाहता हो, उसे यहाँ पे पर्ची बनवानी पड़ती थी और उसका अंदर जाना बिल्कुल भी मना था। ऐसे में सवाल ये उठता है कि ये लापरवाही नहीं है तो फिर क्या है, और इस लापरवाही के लिए रेयान स्कूल को सज़ा मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए। जिस तरीके से ये घटना घटी है उसके बाद जो पेरेंट्स हैं वो खासे नाराज़ हैं।
अरेस्ट करो उनको, आप एफ I R lodge होनी चाहिए, प्रिंसिपल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और जो चेयरमैन है उनके खिलाफ भी एफ I R होनी चाहिए।
प्रेरणा रानी है वो ना प्रदुमन था, डेली ना उनके ही पार्टनर थे, वो उसी के साथ वो ना लड़का खेलता था और बहुत ही अच्छा पढ़ने में था वो। सबसे ये वो, वो ना आज तक कभी किसी भी बच्चे से लड़ते झगड़ते तक नहीं थे। पहले तो इनको ये ना स्कूल सील करनी चाहिए। ये नहीं स्थिति बहुत ही गंदी स्थिति है। कोई भी ये भी अंदर आए जाए यार, कोई भी इतनी मेहनत से आदमी करते हैं बच्चे के एजुकेशन के लिए, भाई यहाँ पे कोई भी सेफ्टी नाम की चीज़ ही नहीं है।
जिस तरीके से ये पूरा घटनाक्रम सामने आया है उससे साफ पता चलता है कि स्कूल प्रबंधन की इसमें भारी लापरवाही है। ऐसे में केवल जो कल्प्रिट है, जो गुनहगार है, जो आरोपी है, उसका पकड़ा जाना काफ़ी नहीं है। ज़रूरी यह है कि सज़ा स्कूल प्रबंधन को भी मिले, जुर्माना स्कूल प्रबंधन पर भी लगाया जाए, जिससे कि आगे ऐसी गलती की पुनरावृत्ति इस स्कूल में या किसी और स्कूल में न हो सके। कैमरामैन चेतन भारद्वाज के साथ गवर्नेंस नाउ के लिए गुड़गांव से अमित श्रीवास्तव।